जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी सऊदी अरेबिया में रहते हैं और आपका जो इकामे का प्रोफेशन है उसे आप चेंज करना चाहते हैं तो किस तरीके से उसे चेंज कर सकते हैं, तो यही आज अपनी इस वीडियो में हम जो है बात करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है सऊदी लेबर लॉ का जो आर्टिकल 38 है उसके अकॉर्डिंग ये है कि जो भी आपका प्रोफेशन या जो भी काम है वो आपके इकामे पर होना चाहिए। यानी जैसे कि आप जो है ड्राइवर हैं तो ड्राइवर ही आपके इकामे पर होना चाहिए, जो भी आपका प्रोफेशन है वो आपके इकामे पर होना चाहिए आर्टिकल 38 के अकॉर्डिंग जो सऊदी लेबर लॉ का है। ठीक है, तो अगर आप जो है चेंज करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आपके और कोई भी स्किल आपके पास है तो और आप जो है प्रोफेशन को चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ अगर मैं बात करूं तो अटेस्टेड डिग्री आपको चाहिए जो कि सऊदी एम्बेसी से होनी चाहिए। दूसरी चीज़ 1000 रियाल फीस लगेगी उसकी। तीसरी चीज़ रजिस्टर आपको जो है कराना पड़ेगा सोकपा। अगर आप जो है अकाउंटेंट है या ऑडिटर हैं तो आपको सोकपा से जो है रजिस्टर कराना पड़ेगा। अब ये सोकपा क्या है, इस पर मैंने स्पेसिफिक वीडियो बनाई हुई है, नहीं देखी होगी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, उस पर जाके सोकपा को देख लीजिएगा। ठीक है, अगर आप जो है इंजीनियर हैं तो आपको एस सी ई से रजिस्टर कराना पड़ेगा। एस सी ई जो है सऊदी काउंसिल ऑफ इंजीनियरिंग है। और अगर आप डॉक्टर ऑफ या नर्स हैं तो आपको मुमारिस प्लस से जो है रजिस्टर कराना पड़ेगा। ठीक है, तो चौथे डॉक्यूमेंट की बात करें तो आप जो है अपना जो प्रोफेशन चेंज कराना चाह रहे हैं एक बॉडी से दूसरी बॉडी में, जैसे कि आप जो है अकाउंटेंट हैं या ऑडिटर हैं और आपको रजिस्टर दूसरे उसमें कराना है, यानी आपको इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग लाइन में जाना है, इंजीनियरिंग में जो है आपको कराना है, तो आपको जो है रजिस्टर आपको दोनों बॉडी में कराना है। यानी पहले जो अकाउंटेंट ऑडिटर है सोकपा है उस पर भी रजिस्टर होना चाहिए और जिसमें आप जो है चेंज करना है उसमें भी आपका जो है रजिस्टर होना चाहिए। ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि ये इस तरीके की जो मैंने बताई रिक्वायरमेंट ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो आपको इसके लिए कनेक्ट करना, कांटेक्ट करना पड़ेगा जी आर ओ से। जी आर ओ जो है गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफिसर होता है। अगर आपको जो है वो आपके ये सारे प्रोसेस जो है करेगा और ये आप जो है इसका स्टेटस भी जो है चेक कर सकते हैं। ठीक है, अपने इकामे का। इसमें मैंने वीडियो बनाई हुई है किस तरीके से देख सकते हैं। अगर बात करें हम, अगर आप जो है क्लीनर हैं या लेबर हैं, जैसे कि आप लो कैटेगरी में हैं तो और आप जो है नॉन टेक्निकल पर्सन हैं, तो तब भी जो है आप कर सकते हैं बिना किसी डॉक्यूमेंट के, तो आपका जो है नॉन टेक्निकल में जो है हो जाएगा वो चेंज। ठीक है, और आप जो है अगर जैसे कि इफ़ यू आर इंजीनियर और डॉक्टर और नर्स विद इन ट्वेल्व, आपको जो है ट्वेल्व मंथ में जो है ये हो जाता है, तो आपको जो है रजिस्टर कराना पड़ेगा एस सी ए में या सोकपा पे। तो आपकी अगर कोई फैमिली अगर इधर रह रही है देन आप जो है इसको नहीं करा सकते चेंज। जैसे कि आपके कोई फैमिली मेम्बर है तो आपको जो है नहीं करा सकते हैं। तो अगर हम बात करें अगर रिजेक्ट होने के केस क्या जो है, अगर आपका इकामा ने आपने प्रो आपने एप्लीकेशन दी हो रिजेक्ट हो गई तो उसके रीज़न क्या हो सकते हैं। आपने जो अगर रजिस्टर नहीं किया हुआ है सी एस सी ई में, जो कि सऊदी काउंसिल ऑफ इंजीनियरिंग या सोकपा पे, और अगर आप इनमें से किसी में भी जो है नहीं किया हुआ तो तब जो है आपका हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपका जैसे कि इकामा जो है, जो भी प्रोफेशन आपने आपने अप्लाई किया है और वो जो है सऊदी के लिए रिज़र्व है वो सीट, तब भी नहीं होगा। और चौथी कंडीशन ये है कि अगर आपका इकामा रेड है तब नहीं होगा, और अगर आपका इकामा एक्सपायर हो गया है तब इन कंडीशन में जो है चेंज नहीं होगा। तो आई होप आपको समझ आ गया हो। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइएगा। तब तक।